तो हलो गल्स और गाइस इस विजयर रहरा बैक रितना न्यू वीडियो और वीर एकनोमिक्स में हम लोग ने लास्ट वाले वीडियो में देखा था कंजप्शन फंक्शन क्या होता है अच्छा इसके पहले और अग्रिगेट डिमांड क्या होता है तो उस अग्रिगेट डिमा of my notes so in this video we will begin with saving function so let's talk about saving function क्या होता है saving function भी जैसे consumption function होता है वैसे saving function होता है here saving function is known as is known as the relationship between relationship between saving and income तो जैसे के हम लोग ने हमारे लास्ट वीडियो में देखा था कि हमने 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 लास्ट वीडियो में देखा था कि जो relation होता है consumption और income के बीच में उसको बोलते है consumption function यहां पर देखें हम लोग जो relation होता है saving और income के बीच में उसको बोलते है saving function अचा हमारा लास्ट और लास्ट वीडियो देखने के लिए just go to the i button है यहां पर आपको hybrid में हमारा लास्ट वीडियो सा जाएंगे आप वहां से देख सकते हैं वाले देख लेंगे तभी यह वाला आपको देखेंगे तो सही लगेगा तो यहां पर saving function क्या होता है saving function is known as the relationship between saving and income saving और income की बीच में जो relation होता है उसको हम लोग बोलते है saving function तो इसी को हमने समझने के लिए हमने एक schedule बना दिया schedule हमारा लास्ट वीडियो के जैसा same है उसी को आगे continue करते हैं तो जैसे income था consumption सा saving था हमारी income कुछ नहीं थी उसके बाद में हमने 20 रुपए खर्च कर दिये अब जालो होती है कहां से negative से जब आपके income कुछ भी नहीं है और आपको खर्च करना है तो कहां से करोगे आप पुरानी savings से तो यहां पर आपकी negative savings क्रेट होती है इस बार मैंने savings में सर्फ घर से कितना लिकिया था सिर्फ 10 रुपए यहां पर और आगे बढ़ते हैं मैंने 40 कमाया 40 खर्च कर दी इसबार मैंने कुछ भी नहीं लिए घर से थर्ड बात करते हैं बात यह है कि सेविंग जो है न हमेशा नेगेटिव से चालू होता है यहां से कि जब भी कभी इंकम जीरो है तो इंकम के जिरो वाले लेवल से चालू करेंगे यहां पर सेविंग रहेगा यहां पर सेविंग रहेगा यहां पर इंकम रहेगी यहां पर इंकम रहेगी तो यहा नीचे वाले लेविल से 0 से नीचे से चाल दो होगी सेविंग की एक सी दी लाइन बनती है इसको बोलते है सेविंग का यहाँ पे इस पॉइंट पे अपन इस पॉइंट को क्या बोलते हैं यहाँ पे इस पॉइंट देते हैं जहाँ पे इस पॉइंट को बोलते हैं जहां पर savings हमारा 0 हो सकता है या फिर इस point को हम लोग consumption is equal to income वाला point भी दे सकते है कि यहां पर जहां पर income is equal to consumption होता है तो उस समय पर हमारी savings क्या होती है 0 होती है अच्छा इसी point को हम लोग ने हमारे last video में क्या बूला था break even P.O.I.N.T. point तो यहां पर हम लोग ने इस point को क्या बूला था break even point अच्छा break even point के बारे में और clearly समझ लग लिए just go to the i button आपको वहां पर हमारा last video मिल जाएगा break even point समझ में आ जाएगा इसके बात बात करते हैं savings से related कुछ relations की relation between saving and income so सबसे पहला relation सबसे पहला relation कुछ इस तरीके से है कि there is always some minimum level of consumption some minimum consumption even when income is equal to zero हमेरे शाम लोग कुछ न कुछ खर्च करेंगे भले ही हमारी income क्या है zero है which creates which creates negative savings जिसे हमारा क्या होगा negative savings create हो जाएगी so we can say that S always begins with negative which is known as known as S bar or autonomous saving कि जैसे हम लोग ने consumption function बात किया था जब भी कभी हमारी income zero है तो जो consumption है उसको क्या बोलेंगे हम लोग C bar इस तरीक से जब भी कभी हमारी income zero है तो उस समय पे जो saving है उसको हम लोग बोलते हैं क्या S bar तो यहां पे जब भी कभी income zero है तो कुछ ना कुछ खर्च करेंगे और कुछ ना कुछ खर्च कहां से करेंगे पुरानी savings से तो income जब जीर होगी तो savings हमेशा क्या होगा कुछ negative होगी और वहां पर ऐसा कह सकते हैं कि as bar हमारा क्या होता है हमेशा negative ही होता है दूसरा relation बात करते हैं कि there is same relation between between income and saving income और saving के बीच में क्या relation होता है same relation होता है as income increases saving increases and vice versa कि जैसे जैसे हमारी income बढ़ेगी वैसे वैसे हमारी saving बढ़ जाएगी जैसे जैसे हमारी income घटेगी वैसे वैसे हमारी saving घट जाएगी तो there is same relation between income and saving इसका तीसरा relation बात करते हैं कि saving is always lesser than income आपको यह समझ में आ रहा होगा न why income को बोलते हैं as saving को बोलते हैं c consumption को बोलते हैं तो यहाँ पर तीसरा relation क्या है saving is always lesser than income unlike c consumption income से ज्यादा हो सकता है पर saving income से कभी भी ज्यादा नहीं हो सकता आप देखो हम लोग कुछ नहीं कमा रहे हैं खर्च तो कर रहे हैं मतलब हमारी income 0 है तब भी भी हमारा consumption क्या है 20 है बट हमारा savings हमेशा क्या है negative है मतलब कि यह आप income और saving के बीच में जो gap देखोगे ना relation देखोगे तो income हमेशा हमारी saving से ज्यादा देखेगी तो s is always lesser than income unlike c c के जासा नहीं c income से ज्यादा भी हो सकता है because s क्यों होता है because s is a part of income s क्या होता है हमारी income का एक हिस्सा होता है कमाई करेंगे तभी तो बचत होगी नहीं कमाया तो बचत कहां से होगी पर खर्च हो सकता है कमाएंगे नहीं, खाने के लिए, पेट में खाने के लिए, हम लोगों को कुछ न कुछ पैसे तो चाहिए, तो खर्च कर सकते हैं, पर हम लोग बचत नहीं कर सकते, तो यह तीसर रिलेशन था, चौथा रिलेशन, चौथा रिलेशन की तो बात करते हैं, तो वो भी same almost conception function जैसा क्या शू करती है linear saving function, s-line क्या होती है, street line, आपको दिख रहीut street line, तो s-line क्या है, street line है, जो क्या शू करती है linear saving function, क्यों शू करती है, because again the slope of s-line is, कि s-line का तो slope होता है एबर फिर से बता रहे हैं किसी भी graph का जो face होता है जैसे इस a-line state दिख रही है है ना किसी भी graph का जो face होता है उसकी slope पर तो यहां पर s-line state line है जिसकी वज़ा से linear saving function शो कर रही है जिसकी वज़ा से linear saving function शो कर रही है और ऐसा क्यों क्योंकि स्लोप जो है slope of s-line is always constant क्योंकि slope of s-line क्या होता है हमेशा constant होता है अब यह slope of s line कौन है यार तो यहाँ पर slope of s line की बात करते हैं कि slope of s line क्या होता है और क्यों होता है तो slope of s line की बात करते हैं तो यहाँ पर slope of s line होता है mps mps क्या होता है mps होता है marginal propensity to save marginal propensity to save क्या होता है marginal propensity to save को हम लोग बोल सकते हैं कि it is known as the relationship between change in saving and change in income इसको निकालते भी कैसे हैं delta s upon delta y करके और होता भी क्या है relation between changing saving and change in income यहाँ पर बात करते हैं आगे इसको भी वही बोले जाता है it is known as the speed of increase in saving कि अगर MPS क्या है 1 by 2 है 1 by 2 है तो हमारी income कितनी ग्रो हो रही है income कितनी भी 20 से ग्रो ही और MPS क्या है हमारा 1 by 2 है तो 20 का आधा हम लोग किसमें डाल देंगे savings में डाल देंगे 20 का आधा मतलब 10 अभी हमारी पुराणी negative savings किती थी minus 20 अब negative savings किती थी minus 10 मतलब कि minus 20 में 10 प्लस कर दिया हमने इसलिए minus 10 पे आगया तो इस तरीके से MPC क्यों क्या बोलते हैं It is known as the speed of increase in income increase in savings MPC is known as the speed of increase in savings इसी तरीके से हम लोग को अगर निकाल लेते हैं MPC sorry MPS अगर हम लोग निकाल लेते हैं तो यहाँ पे अगर हमको MPS निकालना है तो इस साइड निकाल देते हैं आपके लिए तो यहाँ पे अगर MPS निकालना है तो कैसे निकालेंगे delta saving upon delta income तो delta saving और delta income निकालने के लिए पहला saving और income तो है नहीं हमारा पास क्योंकि इसका change नहीं निकल पाएगा तो यहाँ पे फिर देखते हैं delta saving दूसरे का कैसा आ रहा है तो delta saving मतलब की new saving minus old saving मतलब की s1 minus s upon y1 minus y तो यहाँ पे s1 क्या है minus 10 minus minus 20 s1 minus 10 है और s क्या है minus 20 है इस तरीके से y1 क्या है 20 और y क्या है 0 तो यहाँ पे minus minus 20 करेंगे न तो difference आएगा plus 10 divided by 20 मतलब की 1 by 2 फिर इसी तरीके से करेंगे 0 से minus 10 घटाएंगे तो फिर plus 10 आएगा फिर 20 आएगा 10 by 20 फिर 1 by 2 फिर करेंगे 10 में से 0 गया फिर 10 बचा फिर 20 आया फिर 1 by 2 फिर 20 में से 10 गया फिर 10 आया 80 में से 60 गया, फिर 20 आया फिर 1 by 2 तो MPC अगर निकालते हैं तो हमेशा 1 by 2, 1 by 2, 1 by 2, 1 by 2 आ रहा है मतलब कि MPC क्या आ रहा है हमेशा constant आ रहा है MPC constant आ रहा है तो यही reason है जिसकी वज़ा से हमारा slope of S line यही वज़ा है जिसकी वज़ा से हमारा आगे बात करते है यही भी बात करते है formula of S line की algebraic formula of S line तो अगर हमें S line का algebraic formula देखना है तो हम लोग बता सकते हैं algebraic formula मतलब कुछ नहीं just simply S line का formula तो S का formula क्या होता है minus S bar plus small s small s मतलब की MPC भी बताएंगे हम आगे small s into y तो S is equal to minus S bar plus small s y जिसमें की S जो रहता है हमारा savings रहता है savings मतलब की savings में से कोई भी एक point हो सकता है जिसमें हमारा S bar क्या होता है autonomous saving क्या होता है autonomous saving पर तीसरी चीज़ बात करते है small s small s होता है हमारा MPS जो अपन ने अभी पढ़ा MPS को और क्या बोलते है slope of S line और क्या बोलते है margin prepositive save और कैसे निकलता है इसको अपन क्या बोलते है कैसे निकलता है delta s अपन delta y करके इसको क्या बोलते है speed of increasing savings फिर चौती चीज़ रहती है यहाँ पर हमारा income तो यह हमारी income हो जाएगी तो यहाँ पर अगर आपको कुछ इस तरीके से question आ जा रहा है कि calculate savings क्या निकालना है आपको calculate savings when income is 2000 s bar is 200 and MPS is 0.5 तो अबन के बोलते है s is equal to minus s bar plus small s y दख दिया भाई कि यहाँ पर s bar कित्ता दिया हुआ 200 तो यहाँ पर हमने कित्ता ले लिया minus 200 smallest कित्ता दिया 0.5 0.5 यह ले लिया smallest मतलब MPS y कित्ता दिया हुआ 2000 तो y 2000 रख दिया तो यहाँ पर minus 200 इन दोनों के इंटू किया तो कित्ता है 1000 1000 में से 200 गया तो बचा 800 अच्छा एक खासियत रहती है किसी इसकी s bar की s bar क्या दिया हुआ आपको 200 तो आपने यहाँ पर कित्ता लगा दिया है minus 200 क्योंकि फॉर्मले में minus है अच्छा यह फॉर्मले में minus इसलिए रखा गया है कि s bar जो है s bar की खासियत ही है कि s bar हमेशन negative होता है कि s bar always begins with कि s bar always begins with negative तो s bar क्या हमेशन negative से चालो होता है तो s bar की खासियत ही है कि हमेशन negative होगा अगर यहाँ पर 200 दिया है तब भी हम यहाँ पर minus 200 लिया होता कि question में दे दिया कि s bar minus 200 तो ऐसा नहीं कि वो minus 200 और minus इसका काट दोगे minus minus plus 200 हो जागा नहीं आपको बले minus 2 दिया है तभी आप minus 200 लोगे plus 200 दिया है तभी आप minus 200 ही लोगे तो यहाँ आपका savings किता आजाएगा 800 तो अभी तक हम लोगोंने last chapter और इस वाले chapter में हम लोगोंने last video इस वाले वीडियो में हम लोगोंने दो formula अच्छे से सीख लिए है पहला formula is consumption function का consumption function का formula क्या होता है c is equal to c bar plus by s का formula saving function का formula भी देख लिए हम लोगोंने s is equal to minus s bar plus small as y फिर एक universal formula रहता है y is equal to c plus s इमने आपको last video बता है था तो y is equal to c plus s क्या है universal formula जब भी कभी हमारी income होगी तो जो consumption होगा saving होगा निकल आएगा कि हमारी income यहाँ पर इस वाले question के साफ से देखे तो income किती थी 2000 savings हमने कितने निकाल ली 800 तो ultimately हमारा consumption कितना होगा 200 1200 कुछ इस तरीक से समझ में आया है तो thank you so much girls and guys for this video अच्छा again I must say that कि please subscribe our channel to get more of these these kind of videos and like it comment अगर आपको कुछ समझ में नहीं आया है कुछ आप पर्टिकलर वीडियो किसी भी chapter से रिलेटर चाहते हैं thank you so much girls and guys bye bye like share subscribe and spread the knowledge bye